नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आचार्य। पहला bhaum pradosh vrat और साथ के साथ मासिक शिवरात्रि, ये दो योग अगर एक साथ पड़ जा रहे हो तो आपकी सारी समस्याओं के समाधान भोलेनाथ चुटकियों में निकाल देंगे। आज के टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपको दो हज़ार चौबीस का एक बहुत ही प्यारा गिफ्ट देने वाले हैं। हर सुबह सात बजे हम आपका राशिफल लाइव लेकर के आपके साथ जुड़ेंगे और उसमें आप अपनी कुंडलियां, अपनी डिटेल्स डाल सकते हैं और डायरेक्ट हम आपको आंसर्स भी देंगे जो भी प्रश्न आप पूछना चाहते हैं। लेकिन आपने ये बहुत सारे लोगों को स्प्रेड जरूर करनी है, ये वीडियो बहुत सारे लोगों को बताना है ताकि हर कोई सुबह सात बजे मेरे साथ मेरे ही यूट्यूब चैनल पर लाइव जुड़ सके। भौम प्रदोष ये बहुत ही प्रिय व्रत है भगवान भोलेनाथ का। त्रयोदशी तिथि और भौम प्रदोष त्रयोदशी तिथि सबसे उत्तम तिथि मानी जाती है, हर कष्ट के निवारण की तिथि, यानी दोष रहित करता है हमें ऐसा व्रत। और ऊपर से मासिक शिवरात्रि, यानी भगवान के दोनों प्रिय दिन एक ही दिन अच्छे संयोग बनाते हुए नजर आ रहे। नौ जनवरी का ये जो व्रत है ये बहुत उत्तम व्रत रहने वाला है। लेकिन जब हम प्रदोष की बात करते हैं तो प्रदोष काल में ही सारे उपाय करने चाहिए। यानी व्रत तो आप सुबह से रखा है रखिए, पूजा की है आपने, भक्ति की है, या फिर आपने कोई संकल्प लेना है। कुछ लोग pradosh vrat इस दिन से आरंभ करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ संकल्पित होते हैं, यानी इस दिन आप संकल्प लेते हैं और इसके बाद आने वाला जो पहला व्रत है वहां से pradosh vrat की शुरुआत भी करते हैं, क्योंकि ये महीना तप और दान और जप का माना जाता है। तो ऐसे में ऐसी सिचुएशंस बनना और साल की शुरुआत में ही कुछ ऐसे आगाज होना जहां भक्ति की ओर इंडिकेट भी हो रहे हैं और समस्याओं के निवारण के लिए आपके लिए रास्ते भी बन रहे हैं। जब हम ये पहले भौम प्रदोष की जो बात कर रहे हैं, इस व्रत से आपको कई गुना ज्यादा लाभ भी मिल सकता है। यानी एक तीर से कई सारे निशाने जैसे कर देते हैं हम, सेम ऐसी ही सिचुएशन बन रही है कि आपने व्रत एक रखना है, समस्याओं के समाधान आपको बहुत सारे मिलने हैं। तो व्रत अगर नहीं रख पा रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने व्रत नहीं किया है, तो आपको एटलीस्ट त्रयोदशी तिथि का प्रदोष काल, इसमें पूजा भक्ति जरूर करनी चाहिए।
विवाह के योग जिनके नहीं बनते हैं, जिन्हों विवाह को लेकर के बड़ी सारी समस्याएं फेस करते हैं, सोलह सोलह सोमवार के व्रत भी रखते हैं, उसके बावजूद कहीं विवाह के योग नहीं बन पाते हैं। तो अगर ऐसी सिचुएशन आपके साथ बनी हुई है तो आपने इस pradosh vrat में संकल्प जरूर लेना है और एक खास समय में पूजा भक्ति जरूर करनी है। और कुछ कुछ एक खास उपाय होते हैं जिससे कहते हैं कि भगवान भोलेनाथ बड़ी जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। भोले हैं, बड़ी जल्दी मानते हैं, लेकिन सरल भी है, यानी आपके भाव भी सरलता से ही लेना चाहते हैं। तो ये ये भी कॉम्बिनेशन बहुत ही विलक्षण होता है कि भाव से ही पूजा कीजिए और भाव आपके शुद्ध और शुभ होने चाहिए। नकारात्मक शक्तियां, नेगेटिव एनर्जीज, उनके ऊपर प्रभाव नहीं पड़ता है किसी भी तरीके का उस व्यक्ति के ऊपर जो व्यक्ति त्रयोदशी तिथि में प्रदोष काल में भगवान का अभिषेक करते हैं। कहते कितनी भी नेगेटिव शक्तियां आपको परेशान कर रही हों, नजर दोष हो, किसी भी तरीके की परेशानी बार बार आपके जीवन में आ रही हो, हर्डल्स रुकावटें आपके जीवन में आ रही हो, तो आपने प्रदोष काल की तिथि यानी त्रयोदशी तिथि और प्रदोष काल का समय, ये दोनों चीजों का चुनाव करना है और एक उस उपाय को करना है जो उपाय हम आपके लिए खास करके लेकर के आए हैं कि आप इस उपाय को कीजिए, क्योंकि ये साल दो हज़ार चौबीस का पहला bhaum pradosh vrat रहेगा, तो बहुत उत्तम व्रत रहेगा। अब मांगलिक दोष, कुछ बच्चों की कुंडलियों में मांगलिक दोष ऐसा होता है कि भले ही दो कुंडलियों को मिलाते हैं तो कैंसिलेशन भी होता है, क्योंकि वहां पर डिग्री वाइज और उनकी स्थिति वाइज देखा जाता है कि कई बार वो दोष जो है वो कैंसिल भी होता है, लेकिन उसके बावजूद शादियों में अड़चने आ जाती है। यानी वो जो आप जिस तरीके के आप सपने देख रहे होते हैं कि हमारी कुंडली में आप कोई दोष नहीं है, कोई समस्या नहीं है, बट उसके बावजूद भी कोई ना कोई दोष बन रहा होता है, तो मांगलिक दोष भी शांत होता है अगर आप त्रयोदशी तिथि पर और साथ के साथ वो त्रयोदशी तिथि जिस समय मासिक शिवरात्रि भी पड़ रही हो, तो ये जुड़ती हुई जो तिथि मिलेगी आपको, ये तिथि आपके लिए चमत्कारी साबित हो सकती है। अब करना क्या है आपको, कर्ज मुक्ति करानी है दूर, तो कर्ज मुक्ति का रास्ता भी मिलता है, क्योंकि मंगलवार का दिन और प्रदोष तिथि यानी त्रयोदशी तिथि आपको कर्ज से मुक्ति भी दिलाती है। अब आपके लिए एक छोटा सा उपाय है और सारे के सारे समाधान उसी उपाय के अंदर है। काल आपने, काल मीन्स प्रदोष काल की बात कर रहे हैं, तो समय का चुनाव तो आपने वही करना है। आपने सूर्य अस्त से लेकर के, यानी सूर्य अस्त जब होगा, सनसेट होगा, सनसेट से लेकर के बहत्तर मिनट के बीच में आपने इस उपाय को करना है। यानी आपने इस उपाय को लगभग साढ़े छह से लेकर के साढ़े सात बजे के बीच मान लीजिए आप, साढ़े सात नहीं इनफैक्ट तो उससे ऊपर ही आपको जाना पड़ेगा, नियर अबाउट आप एट तक मान लीजिए। तो आपने आठ बजे, साढ़े छह से आठ बजे के बीच आप इस उपाय को कीजिएगा। यकीन मानिएगा कि आप जिस भी समस्या को आप फेस कर रहे हैं उससे आपको चुटकियों में ही समाधान मिल जाएगा। अब करना क्या है आपने, एक तो आपने अभिषेक भोलेनाथ का जरूर करना है। जल लीजिए, उसमें गंगा जल मिलाइए, कुछ सफेद चंदन थोड़ा सा मिलाइए और उससे आपने भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करना है। दूसरा, आपने घी का दीपक प्रज्वलित करना है और बेल पत्र की एक सौ आठ बेल पत्र की माला, एक सौ आठ बेल पत्र समझ आ गया ना कि तीन तीन पत्तों का एक पत्ता गिना जाता है। अब देखिए समस्या इतनी बड़ी, समाधान भी इतना बड़ा चाहते हैं आप, लेकिन पत्ते आप चाहते हैं कि मिल नहीं रहे जी, ऐसे नहीं हो रहा, तो एफर्ट्स तो करने पड़ेंगे ना। एक सौ आठ बेल पत्ते लीजिए, उसकी माला बनाइए, हर पत्ते के ऊपर एक तिलक लगाइए सफेद चंदन का, और वो जो माला बनाएंगे वो आप भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर दीजिए। माँ पार्वती का ध्यान करते हुए, भगवान भोलेनाथ का ध्यान करते हुए आपने ये माला अर्पित कर देनी है। और जो आपकी समस्या है अपने दिलो दिमाग पर सिर्फ वही समस्या रखनी है। देखिएगा कैसे भोलेनाथ आपके जीवन में चमत्कार करते हैं। सो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाइएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए। हर सुबह हम छह बजे जो राशिफल थे वो लेकर के आते थे, लेकिन बहुत सारे लोगों की शिकायत थी कि हम आपसे कनेक्ट नहीं हो पाते हैं। अब हमने सात बजे अपना राशिफल डालना शुरू कर दिया है, जिसमें हम आपकी कुंडलियां भी देखते हैं। तो हर सुबह सात बजे लाइव आप मेरे ही यूट्यूब चैनल के राशिफल के लिए मिलना शुरू कर दीजिए। और रविवार के दिन हम दस बजे लाइव आते हैं, तो ये दोनों टाइम आप अच्छे से नोट कर लीजिए। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाइएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए और मेरी आने वाली हर वीडियो को जरूर देखें। खुश रहे, स्वस्थ रहे, पॉजिटिव रहे। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।